तो दोस्तो अगर आपके Split AC ने चलते चलते कूलिंग करना बंद कर दिया है या फिर कूलिंग कम हो गई है तो इसकी एक वज़य ये भी हो सकती है कि AC के फिल्टर में बहुत सारी दूल का जमा होना तो आज की इस वीडियो में हम step by step सीखेंगे कि किस तरीके से आप Split AC के फिल्टर को AC से बाहर निकाल कर कैसे उनकी सफाई कर सकते हो दोस्तो यकीन मानिए अगर आप ये सीख गए तो आपको फिर कभी जिन्दकी में AC सर्वी सेंटर कॉल नहीं करना पड़ेगा आपका टाइम भी बचेगा और आपके पैसे भी तो दोस्तो आप इस वीडियो को पूरा देखें so that कि आपको हर एक स्टैप अच्छे से समझ में आए तो दोस्तो ये हमारा Voltage का Split AC है जिसके फिल्टर को हमें क्लीन करना है सबसे पहले आप Power Plug को Disconnect कर दे to avoid any kind of electrical shock और electrical injury दोस्तो मैं आप सभी लोगों से एक humble request करना चाहूँगा कि 2020 में अगर आप AC ले तो Made in India ले जैसा कि आप देख सकते हैं ये Made in India है Voltage Attata Product तो चलिए इस पैनल को अब open कर लेते हैं आप देख सकते हैं यहां पर आपको एक special जगह दी हुई होती है इसको open करने के लिए और इसी तरीके से आपको right side में भी एक जगह मिल जाएगी जिससे कि आप इसको open कर सके आप यहां पर देख सकते हैं आपको यहां पर भी एक जगह मिल जाती है जिसकी वज़े से आप इसको open कर सकते हैं और lift कर सकते हैं तो अपने दोनों हातों से आप इसको lift कर ले आप देख सकते हैं यह मैंने open कर लिया है और ये इसके filters हैं आपको दिखाई दे रहे होंगे आप देख सकते हैं कितना dust इन में भरा हुआ है तो ये असली वज़य है जिसकी वज़य से cooling नहीं हो रही थी तो यहां पर आपको open करने के लिए भी आपको जगह मिल जाएगी इसको सिर्फ lift करना है इसी तरीके से आप दूसरे filter को भी open कर ले और जो front panel है आपका उसको भी आप पूरी तरीके से lift कर ले इस panel को अच्छे से lift करने के बाद आपको इन filters को निकालना है इस filter को आप आसानी से नीचे की तरफ खीच ले और ये बहुत आसानी से निकल जाएगा आप देख सकते हैं कितना सारा dust इसमें भरा हुआ है ये देखिए पूरा का पूरा आपका जो filter है वो block हो चुका है तो हवा कैसे पास होगी ये जो दूसर फिल्टर है इसको भी आप निकाल ले तो आप देख सकते हैं ये दोनों ही जो filters है वो पूरी तरीके से block हो चुके है देखिए कितना गंद इसमें भर चुका है कितना dust इसमें जमा हो चुका है मैं आपको बता दू कि मैं राजिस्थान में रहता हूँ और यहाँ पर दूल बरी आंदी आती रहती है और यह सबसे बड़ा कारण है कि AC में दूल जमा बहुत जल्दी हो जाती है तो मुझे हर 15 या 20 दिन में इसको साफ करना पड़ता है और आपका भी एरिया अगर ऐसा ही है जहाँ पर दूल बरी आंदी आती रहती है तो आप इसको हर 15 से 20 दिन में इसको साफ करते रहें इन दोनों फिल्टर्स को वाश करने के लिए सबसे पहले आप एक ब्रश ले ले ब्रश आपका कपड़े दोने वाला ब्रश हो सकता है या फिर आप टूथ ब्रश ले सकते हैं लेकिन टूथ ब्रश अगर आप यूज करते हैं तो उसमें आपका बहुत जादा टाइम लग जाएगा तो बहतर है कि आप एक बड़ा ब्रश ही ले जिसे की फिल्टर बहुत जल्दी साफ हो जाए कितना सारा dust जमा हुआ है धीदेरे करके आप सारा dust निकाल दे और जब तक ये filter transparent ना हो जाए तब तक आप इसका dust निकालते रहें तो चलिए हमारे filter साफ हो चुका है वाश करने के बाद filters को थोड़े दूप में रख दे तो चलिए अब इन filters को वापिस से AC में लगा देते हैं तो जिस तरीके से आपने इन filters को AC से निकाला था उसी तरीके से आपको इनको fix करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं front लिखा हुआ है तो यह वाला हिस्सा आपका ऊपर रहेगा तो इस filter को आप अंदर की तरफ push करें इसके लिए अलग से space दिया हुआ है slot बना हुआ है उस slot के अंदर आपको इसको डालना है ठीक है insert करना है उसके बाद इसको अंदर की तरफ push करना है और यह आसानी से यहाँ पर fix हो जाएगा और make sure कर ले कि यह पूरी तरीके से आपका यहाँ पर fix हो चुका है so in the same manner आप दूसरा वाला जो filter है उसको भी आप fix कर ले और अच्छी तरीके से make sure कर ले कि यह भी आपका fix हो चुका है तो चलिए यहाँ पर यह जो दोनों filters हैं आपके fix हो चुके है तो इसके बाद आपको इस panel को बंद करना है और make sure कर ले कि यह आपका panel पूरी तरीके से बंद हो चुका है आप दोनों तरफ चेक करने कि ये दोनों तरफ से बंद हो चुका है तो चलिए अब ये पैनल पूरी तरीके से बंद हो चुका है और लास्ट में पावर प्लग को स्विच बोर्ड से कनेक्ट करना है So guys, finally मेरे AC ने काम करना शुरू कर दिया है तो दोस्तों आप भी अपने AC के फिल्टर को टाइम टू टाइम क्लीन करते रहें So thank you so much for watching